नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आज मैं बात करने जा रहा हूं लेखक रविंद्र केलेकर द्वारा लिखी गई पाठ, जिसका शीर्षक है patjhad me tooti pattiyan। इस पाठ में दो भाग है, पहला है ginni ka sona और दूसरा है jhen ki den। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग ginni ka sona के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुद्ध सोना 24 कैरेट का होता है और ginni ka sona 22 कैरेट का होता है। शुद्ध सोने में तांबा मिलाने पर ginni ka sona बनता है। यह अधिक चमकीला और मजबूत होता है। औरतें इसी सोने के गहने बनवाती है। शुद्ध आदर्श भी शुद्ध सोने के समान होते हैं। कुछ लोग उसमें व्यवहारिकता का तांबा मिला देते हैं और उसे चलाकर दिखाते हैं। तब हम लोग उन्हें प्रैक्टिकल आइडियलिस्ट कहकर उनका वर्णन करते हैं। लेकिन यहाँ पर ध्यान देना आवश्यक है कि वर्णन आदर्शों का नहीं बल्कि व्यवहारिकता का होता है। ऐसे में प्रैक्टिकल आइडियलिस्टों के जीवन से आदर्श धीरे-धीरे पीछे हटने लगते हैं और उनकी व्यवहारिक सूझबूझ ही आगे आने लगती है। कुछ लोगों का मानना है कि गांधी जी व्यवहारिकता को पहचानते थे, इसलिए वे अद्भुत आदर्श चला सके। गांधी जी कभी भी आदर्शों को व्यवहारिकता के स्तर पर नहीं उतरने देते थे, बल्कि वे व्यवहारिकता को आदर्शों के स्तर पर चढ़ाते थे। वे सोने में तांबा नहीं बल्कि तांबे में सोना मिलाकर उसकी कीमत बढ़ाते थे। व्यवहारवादी लोग हमेशा जागरूक होते हैं। वे लाभ हानि का हिसाब लगाकर ही कदम उठाते हैं। वे अपने जीवन में सफल भी होते हैं, लेकिन महत्व इस बात का अधिक है कि स्वयं ऊपर चढ़े और दूसरों को भी लेकर ऊपर चढ़े। दूसरों को साथ लेकर ऊपर चढ़ने का काम आदर्शवादी लोगों ने ही किया है। ऐसे लोगों ने ही समाज को हमेशा एक जैसे ही मूल्य दिए हैं। व्यवहारिक लोगों ने तो समाज को गिराया ही है। तो दोस्तों, अब हम इस पाठ का दूसरा भाग jhen ki den के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। एक दिन लेखक ने अपने मित्र से पूछा कि जापान के लोगों को कौन सी बीमारियां अधिक होती है। तभी उसके मित्र ने जवाब दिया कि जापान के 80% लोग तनाव के कारण मानसिक रूप से अस्वस्थ है। इसका कारण उनके जीवन की बढ़ती रफ्तार है। जापान में कोई चलता नहीं बल्कि दौड़ता है। वहां पर अमेरिका से प्रतिस्पर्धा के कारण एक महीने में पूरा होने वाला काम एक दिन में ही पूरा करने की कोशिश की जाने लगी। दिमाग की रफ्तार वैसे ही हमेशा तेज रहती है, उसकी रफ्तार और तेज करने से दिमाग का तनाव बहुत अधिक बढ़ जाता है। इसी कारण जापान में मानसिक रोग बढ़ गए हैं। शाम को लेखक के मित्र उन्हें टी सेरेमनी में ले गए। दरअसल चाय पीने की यह एक विधि है। जापान में इसे चा नो you कहते हैं। एक छह मंजिला इमारत थी जिसकी छत पर दफ्ती की दीवारों वाली और चटाई की जमीन वाली पत्तों से बनी एक सुंदर कुटिया थी। बाहर एक मिट्टी का बर्तन पानी से भरा था। हाथ पांव धोकर और तौलिए से पोंछकर सभी लोग अंदर गए। तभी जापानी विधि से चाय पिलाने वाला चाजिन ने कमर झुकाकर उन्हें प्रणाम किया और बैठने की जगह दी। फिर अंगीठी सुलगाई और उस पर चाय दानी रखी और फिर बगल के कमरे से जाकर कुछ बर्तन लाकर तौलिए से साफ किए। जब चाय तैयार हुई तो चाजिन ने चाय से भरे प्याले उन लोगों के सामने रखा। वहां पर लेखक सहित तीन मित्र थे। इस विधि में शांति मुख्य बात होती है, इसलिए तीन से अधिक व्यक्तियों को एक साथ प्रवेश नहीं दिया जाता था। टी सेरेमनी में उपस्थित सभी लोगों के प्याले में दो घूंट से ज़्यादा चाय मौजूद नहीं थी। वे लोग अपने होठों से प्याला लगाकर एक एक बूंद चाय पीते रहे। करीब डेढ़ घंटे तक यह सिलसिला चलता रहा और फिर दिमाग की रफ्तार धीरे धीरे धीमी पड़ने लगी। उस समय लेखक को लग रहा था कि वर्तमान क्षण अनंत काल जितना विशाल है और वह अनंत काल में जी रहा है और उस समय सन्नाटा भी स्पष्ट सुनाई देने लगा था। अक्सर हम लोग या तो गुजरे हुए दिनों की खट्टी मीठी यादों में उलझे रहते हैं या भविष्य के रंगीन सपने देखते रहते हैं, लेकिन असल में दोनों काल असत्य है। हमारे सामने जो वर्तमान क्षण है वही सत्य है, हमें उसी में जीना चाहिए। जीना किसे कहते हैं उस दिन मालूम हुआ। जापानियों की झेन परंपरा की यह एक बड़ी then मिली है। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और शेयर करके आप हमारा आत्मविश्वास बढ़ा सकते हैं और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।